असलाम लीकुम विवर्स अवैस अमद घरल पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स आज मैं मुझूद हूँ में जिन आइविन्यू की बी साइड के उपर और मेरे सामने है जो आप एक हायराइस बिल्डिंग देख रहे हैं ग्राउंड प्लस 15 की GM ट्रेट सेंटर इसका नाम है और बिल्डर्स के अगर में बात करता चलूं तो GM वाले इसके बिल्डर्स हैं जो के बेडल टाउन कराची के अंदर बहुत अच्छा काम करें हैं कि काफी ज्यादा प्रॉजेक्स जो हैं इस टेम पर चल रहे हैं और इस ताइम पर आल्मोस्ट इतने प्रॉजेक्स से उनने लांच किया है उन सब पर कंस्क्शन का काम जारी है कुछ जो हैं वो कंप्लीशन के करीब हैं जिनका ग्रेस्ट्रेक्टर रेडी और कुछ पर जो है वो 6-7 साथ फ्लोर जो है वो रेडी हो चुकी हैं ग्राउंड प्लस 15 की ये बिल्डिंग के इसमें रेडी ओफिसे चलें तो वहां पे भी हमें जो है वो हर फ्लोर पे और मुस्ट जो है वो दो से तीन आफसे जो हैं वो फंक्शनल देखने को मिलते हैं अभी यहां पे कुछ अवेलिबिलिटी जो है वो मजूद हैं जो के री सेल पर हमारे पास आप्शन आ रही हैं और एक अच्छी में भी एक रिजन नेवल अमाउंट जो है वो रेंट की हम मंसली हासिल कर सकते हैं मतलब आप अगर यहां पर आफिस लेते हैं और कोई छोटी भी एक अमाउंट मंसली आप चाह रहे हैं कि आपको मुसलसल आती रहे तो उस चीज़ के लिए एक बहुत अच्छी आप्शन है रेडी ओफिस हैं यहां पर और इंवार्मेंट अच्छा है पार्किंग की कोई ऐसे इशू नहीं एक वसी पार्किंग हमें यहां पर देखने को मिलती है इसके सामने दोनों साइड़ों पर और में जिना के उपर में कमर्शल हर जिसको माना जाता है बिसनेस के लिएक तरह स तो उसके दरम्यान में बिल्कुल यह GM Trade Center का आफिस हमें देखने को मिलते हैं और इसके साथ हम Dominion Business Center 1 की भी बिल्डिंग नदर आती है जो कि fully operational है GM Trade Center fully operational है functional है और इस ताइम पे यहां पे रीसेल में चीज़ें मुझूद हैं जिनको हम एक अच्छे rates पे जो है वो अवेल करके उनसे एक अच्छा profit जो है वो हासिल कर सकते हैं GM Trade Center के हवाले से आप कोई भी information लेना चाह रहे हैं या booking करवाना चाह रहे हैं कोई भी अपनी तो आप पाकिस्तान property leaders के साथ राप्ता कर सकते हैं शुक्रिया अल्ला हाफिज